आज के इस टेली की सेशन में आज हम बात करने वाले हैं voucher entry के, तो voucher entry आप कैसे करेंगे, कैसे आप debit, credit, यह सब करेंगे और उसके बाद सारे transaction ko हम एक एक करके आपके ऐसामने करके दिखाएंगे यह question है अब यह entries को हम अपने टेली में pass करेंगे तो सबसे पहले चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं started business with case rupees 5 lakh तो जैसे कि यह हमारा टेली है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेली जो हमारा हो गया यहाँ पर अभी यह हमारा company है company अब यहाँ पर जाना है तो आप डिरिकली यहाँ पर वाउचर पर आप क्लिक कर सकते हैं यह भी shortcut की वी पर क्लिक करके वाउचर एंटरी पर जा सकते हैं अब यहाँ पर देख सकते हैं वाउचर जो है वह अभी जैसे की स्टार्टेड बिजनेस विद केस रुपिस फाइब लेक तो बिजनेस में पैसा आ रहा है पांच लाग रुपिया ठीक है तो यह कौन दे रहा है जैसे कि जो भी बिजनेस का ओनर है यानि कि केपिटल तो उस वह ओनर जो है बिजनेस में अपना पांच लाग रुपिया लगा रहा है तो ठीक है तो इसमें क्या हो रहा है कि क्रेडिट केपिटल एकाउंट यानि कि ओनर के एकाउंट को क्रेडिट किया जा रहा है और डेबिट जो पैसा आ रहा है तो हम इस एंट्री को रिसीप में मतलब पैसा आ रहा है तो हम र अल्टर सी पर क्लिक करके लेजर क्रियेट करते हैं तो केपिटल एकाउंट अंडर हेड होगा केपिटल एकाउंट अब इसको सेप कर लिजे और एमाउंट जो है फाइब लेट और डेबिट हो रहा है केस तो यह हमारा पहला एंटरी हो चुका है अब दूसरा एंटरी है ओपन बैंक एकाउंट इन पी एन बी बैंक विट केस रुपिस ट्वेंटी फाइब थाउजन तो 25,000 से हम अपना बैंक एकाउंट ओपन करेंगे तो यहां पर देखिए क्रेडिट होगा केस यानि कि जब पैसा आता है तो डेबिट होता है पैसा जब निकल रहा है तो उसको क्रेडिट करेंगे तो पैसा को हम यहां पर क्रेडिट करेंगे केस एकाउंट को क्रेडिट क Ç 종UP, Butit debit से अभी हम चैली पर आते हैं, तो जब भी, Bank एकाउंट, Bank Transaction करेंगे, तो उसमें Contra का बाउचर हम सेलेक्ट करने लेंगे तो F4 पर क्लिक करना है, तो यह तो देख जैसे कि y'e Contra Entry आ चुका है, अब हम credit करेंगे cash, तो यहाँ पर देखे credit करेंगे, में case यहाँ पे करेंगे amount हो जाएगा 25,000 और debit करेंगे PNB bank account तो PNB bank account का ledger create करेंगे तो alter C पे create करेंगे PNB bank account अब यह under head होगा bank account तो यहाँ पे आप account number fill कर सकते हैं जैसे अगर के हम set कर लेते हैं तो यहाँ पे credit case और bank PNB bank account यहाँ पे 25,000 यहाँ पे हम जमा कर रहे हैं तो ऐसे करके आप bank account open कर सकते हैं अब यहाँ पे तीसरा entry जो है purchase good for case rupees 50,000 case में हम good purchase किये हैं 50,000 का तो इसका entry करने के लिए हम payment पे जाएंगे f5 payment का shortcut की है f5 अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं goods को purchase कर रहे हैं ठीक है जब हम purchase करते हैं तो हम समान खरीद रहे हैं ठीक है जब समान खरीद रहे हैं तो हम हम पैसा दे रहे हैं यानि कि हमसे पैसा निकल रहा है तो यहां पर पैसा जब जाता है तो क्रेडिट करते हैं आता है तो डेविट करते हैं ठीक है तो पैसा यहां से जा रहा है तो उसको हम क्रेडिट करेंगे तो डेबिट होगा पर्चेश अकाॉंट तो यहां पर दिखें पर्चेश अकाॉंट बना वाने से रिए पर्चेश अकाॉंट का ही इसे पर क्लिक कर लेते हैं कि यह देख सकते हैं जिसे कि क्रेडिट केश हो रहा है था केस से हम पर्चेस कर लिए 50,000 अब जो next entry है purchase machinery for case rupees one lakh अभी machinery जब हम purchase करेंगे वो भी case में एक लाग का तो जब भी machinery जो भी होता है हमारा fix assets होता है क्योंकि machinery हमारे assets है और वो हमारे company का है तो उसको हम fix asset में रखते हैं तो यहाँ पर देखे debit machinery हो रही है तो create करेंगे machinery account fix assets one lakh और credit हो रहा है cash अब next जो है purchase goods on credit purchase goods on credit from Mr. Pawan Kumar rupees 60,000 तो 60,000 का goods जो है पवन कुमार से हम credit में खरीदे हैं तो यहाँ पर देखिए credit होगा पवन कुमार और debit होगा purchase account ठीक है credit पवन कुमार हम उनसे खरीद रहे हैं और debit जो है वो हमारे पास जो भी है goods आ रहा है तो हमारे account debit होगा purchase account credit तो इसका जो entry होगा यह purchase entry में होगा तो f9 पे click करते हैं तो purchase का shortcut की है f9 तो यहाँ पे हम voucher select करने के लिए alter h control h पे click करेंगे accounting as voucher एस voucher पे click करेंगे अब यहाँ पे हम credit करेंगे पवन कुमार अल्टक्सी पवन कुमार मिस्टर पवन कुमार संडरी क्रेडिटर जिससे भी हम माल खरीते हैं तो वह हमारा creditors होता है संडरी क्रेडिटर कितने का खरीत रहें 60,000 और debit होगा purchase account को debit रखिए इसको save पे click कर दीजिए अब next जो entry है वह है paid discount rupees 2000 sorry paid discount rupees 2000 in case तो अभी discount जो है हम paid किये है आप यहां पर debit होगा discount और credit होगा यानि कि पैसा निकल रहा है यानि कि देखे यह indirect expenses आप discount किसी को मतलब pay कर रहे है discount दे रहे हैं तो वह आपका indirect expenses होगा ठीक है तो यह जो होगा जैसे कि credit जो है पैसा आपका यानिकल रहा है तो उसको credit करेंगे debit करेंगे discount account को तो debit discount discount given आप लिख रहे हैं और यहां पर दे दिजिए indirect expenses यह आपका indirect expenses हुआ 2000 और credit हो रहा है cash अगर मेरा entry जो है वो अगर आपको थोड़ा speed लग रहा है तो आप वीडियो को slow करके भी आप entries को एक एक करके देख सकते हैं अब 7 number sold goods on credit to Mr. Samir Alam Rs. 72,000 का credit में sell किया है Mr. Samir Alam को तो जब sell करते हैं तो हमें F8 पे click करेंगे sales entry के लिए shortcut की F8 यहाँ पे इस voucher select कर लेते हैं अब यहाँ पे लेजर जो है अब हम यहाँ पे देखिए जिसी की पेशा आ रहा है यानि की पेशा जो भी एक credit sell कर रहे हैं तो sales account को हम credit में रखेंगे debit में रखेंगे Samir Alam को तो debit Samir Alam जब भी debit तो जब भी माल हम sell करते हैं तो देटर में रखते हैं उसके बाद से पर क्लिक कर लिजे तो 72,000 का हम यहाँ पर माल सेल किये हैं अब sales entry को create करने के लिए simple से यहाँ पर create कर सकते हैं या लटर सी पर आप क्लिक करके क्रेडिट कर सकते हैं तो sales account तो 72,000 का हम से यहाँ पर sell की हैं credit basis पर ठीक है अब next तो है purchase goods on credit from rupees super private limited rupees 16,000 super private limited company से हम 16,000 का credit purchase किया हैं तो purchase जब भी करते थे आपना हम पर क्लिक किजिए एज भर्वक्चर सुपर प्राइबेट लिमिटेड सुपर प्राइबेट लिमिटेड संड़ प्रेडिटर होगा यह हमारा तुकि इसे हम पर्चेस कर रहे हैं और कितने का पर्चेस के 15,000 और डेविट होगा पर्चेस एकाउंट तो यह हमारा एंट्री होगी है रिसीप केस फ्रॉम मिस्टर सलीम रूपीस 72,000 जब भी हम रिसीप करते हैं तो हम उसको रिसीप एंट्री में पास करेंगे वो एंट्री को और यहां पर हमारा पास पैसा आ रहा है तो पैसा जब यहां पर देखे जीसिए कि एप सिक पे क्लिक करेंगे रिसीप और क्रेडिट किसको करेंगे शमीर आलं को कि 72 पडिया है एगेंस से पारे मिस अगिड़रेंस के बारे में आप इसको पे कर देंगे है कि इसका हम पैस हम पैस कर लेंगे तो पेशा रिसीब हुआ है केस में तो मैं आपर केस को स्लिप कर लेते हैं अब नेक्स जो एंट्री है पेड केस्ट टू मिस्टर पावन रूपीज सिक्टी थाउज़न तो पेड जब भी पेमेंट करते हैं तो एफ़ाइप पे क्लिक करेंगे अब पेड किये हैं पावन मिस् देविट होगा और क्रेडिट होगा क्याश क्यूंकि पैसा निकल रहा है मिस्टर पावन कमार को कितना थाउजन 60 थाउजन पेमेंट कर रहें एगेंस डिफेरेंस यह आपर देख सकते हैं 16000 का बिल पेंडिंग है इसको हम यहाँ पेड करते रहें और क्या मैं पेमेंट कर करें के अब नेक्स्ट कमिशन रीशीब किया है हमने 5000 रुपीज तो जब भी रिसीब करते हैं तो उसको रीशीब एंट्री में करेंगे और पैसा आ रहा है तो पैसा होगा डेबिट और क्रेडिट होगा कमिशन एकाउंट तो टैप 6 और कमिशन जो भी हमारा इंडरेक इनक इंड इंकम अब यहां पर हम कितना कमिशन रिसिप किया है फैक्ट हो जानगा और डेबिट होगा केस केस में हम रिसिप कर रहे हैं सब्सका है अब नेक्स्ट एंटरी है electricity bill paid रुपीज 1 तो धमीस है वह हमें हमने थे यहां पर पैसा निकल रहा है तो पैसा होगा क्रेडिट और डेबिट होगा है इलेक्टरिसटी बिल और यहां पर क्लिक्ट करते हैं payment और यहां पर electricity bill को हम करेंगे debit और credit करेंगे cash यह indirect expenses होगा यह हमारा indirect expenses होगा अब इसको हम select कर लेते हैं और कितना 1,000 और credit कर रहे हैं cash next जो entry है वो purchase goods on credit from sona enterprise रुपिस 14,000 14,000 का हमने credit में purchase किया है sona enterprise तो यह हम f9 पे click करेंगे purchase entry के लिए control h as voucher credit करेंगे और sona internet यहां पर क्या है sona enterprise तो sona enterprise हमारा नहीं है तो हम create करेंगे sona enterprise sona enterprise तो जब हम purchase करते हैं जिससे भी purchase करते हैं तो शंडिप क्रेडिटर में होगा और इसको हम यहां पर कितने का purchase कर रहे हैं 14,000 पर्चेस एकाउंट डेबिट होगा purchase एकाउंट और इसको एसेप कर दिजिए अब नेक्स्ट जो है purchase computer for case रूपिस 21,000 तो computer जब भी है वो आपने company के लिए खर देंगे तो fix asset में आएगा तो इसको हम payment में करेंगे तो यहां पर debit होगा computer और उसको हम fix asset में रखेंगे और credit होगा case क्यूकि हम अपने company के लिए खर देंगे तो 21,000 का हम computer खरीद रहे हैं और credit कर रहे हैं case अब next entry जो है वो deposit case into PNB bank रूपिस 10,000 अब case deposit करेंगे PNB bank में जब भी bank transaction होता है तो यहां पर credit हो रहा है case यानि कि bank पैसा जो है company से निकल रहा है और debit होगा PNB bank account तो credit होगा case कितना deposit कर रहे हैं 10,000 अगर आपको किसी भी तरीकी का confusion हो तो आप हमारे comment box में comment करके पूछ सकते हैं और इस नोट्स जो है वो मेरा telegram channel पर आपको मिल जाएगा या पूरा नोट्स जो है आपको telegram channel पर मिल जाएगा और इसी को आप देखके entry pass करके सीख सकते हैं अब नेक्स जो एंट्री है solve good for case rupees 8,000 अब 80,000 तो 80,000 का हम case sell किये हैं तो simple सा हम जब case sell करते हैं तो directly F6 पे कलिक करेंगे credit होगा sales account 80,000 पैसा आ रहा है तो पैसा आने से debit होता है 80,000 का हमारा पैसा आ चुका है अब next जो एंट्री है paid case to sona enterprise 14,000 sona enterprise से हमने क्या खरीदा था पर्चेस किया था तो उसका जो पर्चेस amount जो है 14,000 outstanding दिखा रहा है तो अभी उसको हम pay करेंगे case में इसका payment entry F5 पे क्लिक करेंगे तो debit होगा sona enterprise तो 14,000 जब अब pay करेंगे against reference यहाँ पर देख सकते हैं 14,000 यहाँ पर credit यहाँ पर हो so कर रहा है तो इसको हम pay करेंगे case में एसे करके आप entry को pass कर सकते हैं तो अभी देखिए जैसे कि sona enterprise को मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर voucher यहाँ पर laser voucher sona enterprise कि यहाँ पर देख सकते हैं इसका amount closing balance यह नील हो चुका है क्योंकि यहाँ से हमने purchase किया था 14,000 का और 14,000 हम इसको payment कर चुके हैं तो यहाँ पर हमारा amount जो है नील हो चुका है तो ऐसे करके हम यहाँ पर entry को pass कर रहे हैं अब next जो entry है depreciation on machinery rupees 5000 को हम यहाँ पर depreciation कर रहे हैं तो 5000 कम हो रहा है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे Journal entry करेंगे तो जर्नल एंट्री के लिए F7 पर click करेंगे तो depreciation account debit में होगा और credit होगा machinery यानि कि machinery से निकल रहा है यह amount जो भी 5000 कम हो रहा है तो machinery से निकल रहा है उसको हम करेंगे credit में और depreciation account को हम करेंगे debit में तो debit depreciation तो depreciation indirect expenses यह अफका खर्चा है तो कितने का कर रहा है 5000 लिखा हो डेता हूँ पहल है पहले में आपको दिखा देता हूँ और प्लट कुझ है और इससे हैं निएसि us कorU को देख सकते हैंह यहां पर है डिख सकते हैं यहां पर मैसिनेरी जो है यह है यह आपका यहां पर वान-lık दिखा रहा है यानि कि आप एक लाग का मेशिनेरी खरीदे हैं अब इस पर डेप्रिसेशन जो चार्जे से वह लग रहा ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर हम ब्रेक बेख जाएंगे अब डेप्रिसेशन यहाँ भी करके उसके बाद क्रेडिट मेशिनेरी एकाउ यानि कि मेशिनेरी का जो वेलू है वो आप 25,000 हो चुका है तो यहाँ पर आपका आपका केस निकल रहा है तो इंट्रेस जब भी पे किया है तो आपको पेमेंट एंट्री में होगा FI पे क्लिक किजिए तो डेबिट होगा इंट्रेस्ट अन लॉन इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट अन लॉन इंडिरेक्ट एक्सपेंस तो कितना वान थाउजन और क्रेडिट होगा कैस अब विड्रोग केस फ्रॉम विड्रोग केस इन्टू पी एंब बेंक रुपिस 25 तॉजन पी एंब बेंक से आप केस विड्रोग किये हैं यानि की निकाले हैं तो केस आपका यहां में आ रहा है तो डेबिट होगा क्रेडिट होगा पी एंब बेंक तो इसको हम करेंगे एफ और कॉंट्रा एंट्री में तो क्रेडिट पी एंब बेंक एकाउंट 25 तॉजन और डेबिट होगा क्या से काउंट की पैसा आ रहा है अब नेक्स जो है रिशीप सर्विस चार्ज रूपीश 18 तो यह होगा रिशीप एंट्री तो एप शौटकाट की है रिशीप एंट्री का अब क्रेडिट होगा सर्विस चार्ज और डेबिट मतलब पैसा आ तो वह होगा किस होगा डेबिट में क्रेडिट शर्विस चार्ज सर्विस चार्ज इंडेरिक इंकम यह आप करेगा इप रिशीप कर रहे हैं तो इंडेरिक इंकम होगा तो यहां पर कितना amount आप रिसीब कर रहे हैं 18,000 और क्या मैं रिसीब कर रहे हैं केस में तक debit होगा केस पेड केस टू सुपर प्राइवेट लिमिटेड रूपिस 16,000 तो सुपर प्राइवेट लिमिटेड को आप केस पे कर रहे हैं तो payment entry हमेशा याद रखिए voucher select ध्यान से कीजिएगा payment को payment में और रिसीब को रिसीब में कीजिएगा तो 16,000 इसको हम पे कर रहे हैं एक एंस डिप्रेंट देखिए जैसे 16,000 यहां पर outstanding इसका था तो यहां केस में पेड कर रहे हैं तो जैसे कि हमारा सारा entry हम यहां पे मार दे चुके हैं सारा entry हम यहां पर फिल कर लिया है अभी डे बुक में आप देखेंगे तो पास कर लिया है अब यहां पर देख सकते हैं case in hand में हमें 4 लाग होना चाहिए नेट प्रोफिट 26,000 और बेलेंस जो है 5,26,000 यहां पर होना चाहिए तो अभी हम जाएंगे बेलेंस इत में तो बेलेंस इत में जाने के लिए शिम्पल साज गेटवे अपैली पर आये है उसके बाद बेलेंस इत पर डारेकली यहां पर जा सकते हैं यहां पर जैसे के आप देख सकते हैं यहां पर बैलेंसिड जो एमयंट है वाएंट्टी इएप मेंट्प्रख़दन यहां पर आचुका है पार मैंट्प्रॉफिटоль को क्या कीनि ज twee हैं से क्योंने में जाएंगे मिंट्यद आपसंट्री चैतल तो जैए का तो यहां पर देख सकते हैं रहों और case आपका पास कितना है 4 लाग तो यहाँ पर देख सकते हैं तो ऐसे करके आप entry को pass कर सकते हैं और reconcile कर सकते हैं खुद से balance it को check कर सकते हैं तो असे दो कहूं कि अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा हम उसको जरूर करेंगे